Hello friends, Meenoo weekend kitchen में आप सभी का स्वागत है। बनाएंगे बहुत ही आसानी से ढाबे वाली दाल, वो भी बहुत ही इजी तरीके से। चलिए अब हम बनाते हैं ढाबे वाली मूंग दाल। अगर अब तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब करें। दाल बनाने के लिए हमने यहाँ पर आधा कप साबुत मूंग की दाल ली हुई है, जिसे हमने रात भर पानी में भिगो के रखा हुआ था और इसे अब हमने धो लिया है और अब हम इसे बॉईल कर लेंगे। बॉईल करने के टाइम पे भी हम इसमें पानी ऐड करते समय याद रखेंगे कि ये हमने साबुत मूंग की दाल ली है, इसलिए इसे पकाने में थोड़ा टाइम लगेगा और सीटी थोड़ी ज़्यादा लगानी पड़ेगी। इसलिए हमने इसमें यहाँ पर डेढ़ कप पानी यूज किया है, साथ में दो तेज पत्ते और हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर और हाफ टी स्पून नमक डाला है। नमक डालते समय ध्यान रखना है कि हमें इसमें बाद में भी नमक डालना है, इसलिए नमक ज़्यादा नहीं डालेंगे। अब हम इसे तीन से चार सीटी आने तक पका लेंगे। तीन सीटी आ चुकी हैं, गैस ऑफ कर दी है और कुकर का खोल करके हम दाल को चेक कर लेंगे कि दाल पक गई है। दाल दब रही है तो इसका मतलब दाल अच्छी तरीके से पक चुकी है। आने के बाद अब हम यहाँ पर दाल को फ्राई करने के लिए उसका तड़का तैयार करेंगे। तड़का तैयार करने के लिए हमने यहाँ पर दो बड़े चम्मच लगभग मक्खन लिया है। अब हम इसमें एक चौथाई चम्मच हींग और साथ में एक चम्मच जीरा ऐड कर देंगे। इसके पक जाने के बाद हम इसमें पाँच से छः लहसुन की कली और एक टुकड़ा अदरक का और एक बड़े साइज का प्याज काट कर डाल देंगे। तीखेपन के लिए हमने यहाँ पर तीन हरी मिर्च ऐड की हैं। अगर आप तीखा खाना ज़्यादा पसंद करते हैं तो आप हरी मिर्च की संख्या बढ़ा सकते हैं। पक जाने के बाद अब हम इसमें एक मीडियम साइज का बारीक कटा हुआ टमाटर ऐड कर देंगे और उसे गल जाने तक पका लेंगे। साथ में हम इसमें कुछ मसाले डालेंगे, जैसे एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर और साथ में आधा चम्मच नमक और हाफ आधा चम्मच गरम मसाला। इन सभी को अच्छे से मिला लेंगे। नमक डालते समय याद रखेंगे कि हमने दाल पर भी नमक का यूज किया था, इसलिए हमें नमक डालते समय इस बात को ध्यान रखना है। टमाटर को अच्छी तरीके से गल जाने देंगे और टमाटर के गल जाने के बाद हम इसमें छोटे आकार की प्याज को चीरा, इस तरीके से चीरा लगा करके इसमें डाल देंगे और इसे अच्छी तरीके से इसमें मिक्स कर देंगे। थोड़ी देर पकने देंगे ताकि जो मसालों का फ्लेवर है वो इन प्याज में अच्छी तरीके से आ जाए, इसलिए हम अब इसे ढक करके थोड़ी देर के लिए पका लेंगे।
प्याज को डालने के बाद हम देखेंगे मसाला थोड़ा सा ड्राई हो गया है। इसे और अच्छे से पकने के लिए और अच्छे से मसाला एब्जॉर्ब करने के लिए अब हम इसमें चार बड़े चम्मच पानी ऐड कर देंगे, जिससे कि मसाला और अच्छे से भुन जाएगा और प्याज भी गल जाएगी। इसे अच्छे से मिलाते हुए ढक करके इसे हम ज़्यादा से ज़्यादा दो से तीन मिनट और पका लेंगे, जिससे प्याज पूरी तरीके से गल जाएगी और मसाले को अच्छी तरीके से एब्जॉर्ब कर लेगी। हम इसे ढक्कन लगा के पका लेंगे। दो से तीन मिनट के बाद अब हम मसालों को फिर से चला लेंगे। ये देखिए पानी अच्छी तरीके से सूख गया है, मसाले भी अच्छी तरीके से गल गए हैं और प्याज भी गल गई है। अब हम इसमें उबाली हुई दाल को मिला लेंगे। पूरी दाल को हम इसमें निकाल के अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। अगर दाल आपको थोड़ी गाढ़ी लग रही है तो इसमें तीन बड़े चम्मच पानी मिला करके तेज़ आंच पे इसे हल्का सा उबाल आने देंगे, ताकि अच्छी तरीके से ये बॉईल हो जाए और दाल का टेस्ट भी बढ़ जाए। दाल को अच्छे तरह से मिक्स करने के बाद इसमें एक बॉईल आने के बाद अब हम इसमें बारीक कटी हुई हरी धनिया को डाल देंगे और इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद अब हम इसे थोड़ी देर और पकाएंगे। साथ में हम इसमें आधा चम्मच गरम मसाला भी डालेंगे। ये देखिए दाल लगभग बनकर तैयार हो गई है। इसे अब हमें केवल दो मिनट और पकाना है। सभी मसालों को मिक्स करने के बाद इसे एक मिनट पका लेंगे और पका लेने के बाद ढाबे वाली मूंग की दाल बनकर तैयार हो जाएगी, वो भी घर पर बहुत ही आसानी से। ये देखिए, देखा ना आप सबने, इसे बनाना कितना आसान है। दाल बनकर तैयार हो गई है। गैस की फ्लेम को ऑफ कर देंगे। Dhabastyle मूंग की दाल बनकर तैयार हो गई है बहुत ही आसानी से। अगर मेरा वीडियो पसंद आया हो तो उसे लाइक और शेयर ज़रूर करें और मेरा चैनल अगर अब तक आपने सब्सक्राइब ना किया हो तो उसे सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें। थैंक।